हेलो एब्रीवान आज मैंने बनाई है राजस्तानी पितोड की सबजी यह आजकल बहुत ही ज्यादा ट्रेंड में है और यह टेस्टी भी बहुत बनती है आप भी इसे जरूर बनाए मैंने इसे बिलकुल पर्फेक्ट टिप्स और ट्रिक्स के साथ में बनाना बताया है तो य यह बहुत ही अच्छी बनेगी पितोड की सबजी बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल और उसके साथ ही मेंने लिया है आदा कब जितना बेशं तो इसमें सबसे पहले हम पितोड बनाएंगे फिर मैं यह चुड्री रख रही हूं और इसमें यह बेशन डाल र इसको mix करने में भी बहुत easy रहता है हमने बेसन चान लिया है अब आम इसमें डालेंगे मसाले इसमें में डालेंगे 1-4 टी-स्पून जितना हल्दी पाउडर 1 टी-स्पून लाल मिर्ची पाउडर मसाले आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग कम या ज्यादा भी कर सकते हैं स्वाद अनुसार नमक आदा चमत जीरा और पाउचमत जितना अज्वाइन अज्वाइन को आम इस तरह से हाथ में लेके और क्रश करके और फिर इसमें एड करेंगे इससे इसकी खुश्बू भी अच्छे आती है और सबजी में जो वेशन की सबजी हम बनाते हैं उससे गैस भी नहीं बनती है फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग हींग इसमें थोड़ी सी ज़्यादा ही जाती है इसका स्वाद इसमें बहुत ही बढ़िया आता है अब हम इन सारे मसालों को इस बेशन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर मैंने लिया है एक कप चितना पानी पहले मैं इसमें आदा पानी डाल रही हूँ और हम इसे मिक्स कर लेंगे इसका इस तरह का गोल बना है आदा कप पानी डालने से अब मैं इसमें डाल रही हूँ और आदा कप पानी मैंने यह मैजर कप से लिया है आप गर की तो इसमें घुछल मिक्स हो ग wanna बढ़ी POL दाल सकते हुए लोग रेको और जाती समी मतनाती के सब्सक्राइब тобा कंदानती ना इससे जाधा जाते हैं क्योंकि इसमें डालना है और बीच पााज सकते हुए उसमें गाथे बन जाती है तो इसलिए इसमें पानी का रेशो परफेक्ट होगा तो हमारे पितोड एकदम बराबर बनेंगे यहां पर मैंने ली है एक कड़ाई इसमें हमें गी तेल कुछ नहीं डालना है बस हमें इसे सिरफ गी या तेल जो भी है भी आप ले रहे हैं उससे हलका सा चिकना करना रा उड़ी है अब मीडियूम फ्रेम पर हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना है बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है हमें इसे और च़ infect करको बना तो कि吧 पूल दला देचृ BEC अभी हमें इसे 5-7 मिनिट तक और पकाना है जिससे जब हम इसे प्लेट करेंगे थाली पर तो यह इजीली निकल जाए उस पर से इसे चलाते रहना है बिल्कुल भी आप छोड़े नहीं इस तरह से यह बिल्कुल ठिक हो गया है एकदम हलवे जैसा तो अगर आपको यह पता नहीं चलता है कि यह पक क्या है तो हम कैसे पता करेंगे इसे एक प्लेट पे थोड़ आसा स्प्रेड करके और दो मिनिट के लिए ठंडा होने दे जब यह आसानी से उतर जाए तो आप समझ लीजेगा कि यह बिल्कुल पक के तयार है तब तक गैस की अगरी फ्लेम बिल्कुल दीरे कर दें और इसे कंटीन्यू चलाते रहे यह जो हमने प्लेट पे चिपकाया था यह बिल्कुल इजिली निकल रहा है मतलब कि यह पक चुका है तो इस तरह से हम इसे अब दूसरी प्लेट पे स्प्रेड कर देंगे क्योंकि यह मिक्शर बिल् अब हम एक स्पेचुला से इसे इस पर फैला लेंगे इस तरह से यह बहुती इजिली स्प्रेड हो जाता है इस तरह से आप इसे पूरा स्प्रेड करके और इसे रख दे ठंडा होने के लिए आप इसे थोड़ा जल्दी जल्दी स्प्रेड करें नहीं तो यह बहुती एक जगे से भुटाइब आपवरे में इसकी दो अपर के टईक स्कते हैं कि अहीं कर लैते हैं इसकी घुटाश की तयारी पितोड की सब्सब्सकी घुटारीworkingर के मिटनी बनती है इसकी gravy कभी भी टमाटर प्याज वाली नहीं बनती है गट्टे की पितोड की अब हम इसमें डालेंगे मसाले इसमें मैं डाल रही हूँ आदा चमच जितना हल्दी पौडर एक चमच लाल मिर्ची पौडर और डैड़ चमच जितना दन्या पौडर बाकी मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या जादा भी कर सकते हैं अब हम इसे अच्छे से फैट लेंगे इस सब्जी में आप एकदम ताजा दई नहीं लें जो हलका सा खटा हो एक दिन पुराना तो वो वैसा वाला दई चाहिए होता है हमे यहां पर मैंने ली है एक कड़ाई इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मज इतना गी ये दो बड़े चम्मज इतना गी है इन सब्जियों में गी थोड़ा ज़्यादा लगता है मैंने इसे गी में बनाया है आप इसे तेल में बना सकते हैं या आधा गी या आधा तेल भी डाल सकते हैं उसका भी टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है गी गरम हो गया, अब में इसमें डाल रही हूँ एक चम्मत जीरा, फिर में इसमें डाल रही हूँ वन फोर टीस्पून जितनी हिंग, हिंग इसमें थोड़ी सी जादा ही जाती है, फिर में इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्ची और अद्रक की पेस्ट, इसे मैंने दरदरा ही अब में इसमें डाल रही हूं दही डालने के बाद में हमें इसे कंटिन्यू चलाना है बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है नि तो कई बार ऐसा होता है कि दही पट जाता है इसमें दही में उबाल आ गया है अब हम इसे डग करके और पकने देंगे इसमें जो ग्रैवी पकने की पेचान होती है वो यही होती है कि गी बिल्कुल सेपरेट हो जाता है एकदम साइड में आ जाता है इस तरह से अब हम इसे हिला के और देख लेंगे एक बार तो यह इसकी ग्रैवी बन गई है अब हम इसमें डालेंगे करीब आदा से पॉन कप ज जाता है जब यह पूरी पक जाती है इसकी ग्रैवी तब सबसे लास्ट में ही इसमें यह नमक मिलाया जाता है अब हम इसे भी काट लेते हैं मैं इसके यह पर स्क्वेर पीसेज कर रही हूं आप चाहे तो आप इसके डायमंड शेप में भी कर सकते है जो काजू की कतली वाल है यह इस तरह के हमारे पितोड बने है आप देख सकते हैं और यह बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं प्लेट पर से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं हम यह पितोड को ग्रैवी में डाल देंगे हमारे यह इस तरह से पितोड बना के और इसकी सूखी सबजी भी बनाते ह अगर आप कहेंगे तो मैं आपके साथ में उसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी इस टाइम में गर्मियों में ये इस तरह की सब्जिया बहुत बनती है राजिस्तान में फिर में इसमें डाल रही हूँ आदा चमत जितना किचन किंग मसाला आप इसकी जगे पे गरम मसाला भी डाल सकते हैं यह मेरा homemade kitchen king masala है मैंने इसका वीडियो भी आपके साथ में शेयर किया हुआ है मैं उसका लिंक नीचे दे दूंगी इसके description box में और मैं इसके सारे ingredients भी description box में दे दूंगी तो आप उसे वहां से देख सकते हैं फिर में इसमें डालोंगी कटा हुआ हरादनिया यह हमारी पितोड की सब्जी बिल्कुल बन के तयार है आप इसे रोटी पराठा पूरी या चावल के साथ भी सर्व कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी बनती है अब हम इसे एक serving bowl में लेंगे यह हमारी राजिस्तानी पितोड की सब्जी बिल्कुल बन के तयार है आप देख सकते हैं देखने में कितनी temperting से लग रही है इसे देखते ही खाने का मन करता है जैसी तो आप इसे बनाने के लिए थोड़ इसे tips और tricks का ध्यान रखेंगे तो आपके पितोड हमेशा बहुत ह अच्छे बनेंगे बस एक तो आपको पितोड बनाते टाइम इसके measurement का ध्यान रखना है कि बेसन में आपको कितना पानी डालना है और दई को continue चलाते रहें जिससे इसकी gravy बहुत ही अच्छे से बने तो आप भी इसे जरूर बनाए और मुझे comment section में बताए कि आपको यह कैस अच्छा लगी तो इसे like करे family और friends में share करें मेरी चैनल को subscribe करो bell icon जरूर प्रेस करें जिससे आपको मेरी अगले वीडियो की notification मिल सके तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ thank you so much